आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को Class 11 Hindi core के Term 2 का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो आप लोगों की एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। तो आप लोग वीडियो पर बने रहें। यहां पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से और ईजी तरीके से बताऊंगा। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। और आप लोगों को जिस भी सब्जेक्ट का या फिर जिस भी टॉपिक का वीडियो चाहिए होगा, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास क्या है। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि कमीज ना होने पर लोग पाँवों से पेट क्यों ढक लेते हैं। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा कि कमीज ना होने पर लोग पाँव से पेट इसलिए ढक लेते थे क्योंकि इससे वे अपनी कमजोरियों और अभावों को छुपा लेते थे और जाहिर नहीं करते थे। देखिए बात यहाँ पर सिंपल है, मतलब देखिए कमीज नहीं होने से क्या करते थे जो लोग थे ना, पाँव से अपने पेट को ढक लेते थे, वह इसलिए ऐसा करते थे। देखिए इस, इसका जो कारण है, मेन कारण, मतलब वो मतलब जो उनका जो अभाव होता है या फिर उनका जो कमजोरियां था, हर एक चीज़ को छुपाने के लिए ये लोग ऐसा क्या करते थे। तो वही चीज़ को यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि कमीज़ ना होने पर लोग पाँव से पेट इसलिए ढक लेते थे क्योंकि इससे वे अपनी कमजोरियों और अभावों को छुपा लेते थे और जाहिर नहीं करते थे। देखिए नहीं में यहाँ पर एक तो बिंदु दे दीजिएगा, ठीक है, अनुस्वर मैंने कुछ इस प्रकार से नहीं लिखिएगा, ठीक है, अनुस्वर होता है ऐसे आप लोगों को नहीं लिखना, यहाँ पर एक अनुस्वर दे दीजिएगा इसे। तो ये नहीं हो गया। चलिए ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का उत्तर। आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है कि भारत माता के प्रति नेहरू जी की क्या अवधारणा थी। देखिए भारत माता के प्रति जो नेहरू जी का जो अवधारणा था वो हमें बताना है। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि भारत माता के प्रति नेहरू जी की अवधारणा यह थी कि यहाँ की धरती, पहाड़, जंगल, नदी, खेत आदि के साथ साथ यहाँ के करोड़ों निवासी भी भारत माता है। देखिए यहाँ पर नेहरू जी यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का मानना था कि भारत देश की जो भी धरती है, जो भी पहाड़ है, जो भी जंगल, नदी, खेत या फिर यहाँ रहने वाले जो भी निवासी है, सब के सब क्या है, भारत माता है। जैसे कि हम लोग बोलते हैं भारत माता की जय, तो इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर मतलब भारत देश में जितने भी लोग हैं, हर एक मतलब यहाँ पर हर एक लोग का यहाँ पर क्या हो, जय हो। तो वही चीज़ हमने लिख दिया है कि भारत माता की जय से मतलब यहाँ के लोगों की जय से है। इसको भी नोट करिए, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, देखिए कि चंपा ने ऐसा क्यों कहा कि कलकत्ते पर बजर गिरे। ठीक है, तो ये जो कथन है चंपा ने क्यों अपने मतलब पति को कहा है तो बताना है। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि चंपा नहीं चाहती थी कि उसका पति उसे छोड़कर कमाने के लिए कलकत्ता जाए, इसलिए चंपा ने कहा कि कलकत्ते पर बजर गिरे। यहाँ पर कलकत्ते नहीं कलकत्ते लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग लिख दीजिएगा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, कलकत्ते, कलकत्ते ऐसे लिख दीजिएगा, कलकत्ते। तो ये हो जाएगा। मतलब देखिए, मतलब जो चंपा थी ना, वो मतलब ये नहीं चाहते थे कि उसका जो पति है उसको छोड़कर मतलब कलकत्ता कमाने के लिए चले जाए, इसलिए चंपा ने क्या कहा कि कलकत्ते पर बजर गिरे, इसलिए इन्होंने इस वाक्य को कहा है, इस कथन को कहा है। तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर तीन का सही उत्तर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या है। देखिए तो तातुस लेखिका को देखकर प्रसन्न क्यों हो उठते थे, ठीक है, यानी जो तातुस थे ना वो लेखिका को देखकर जो खुश हो जाते थे, क्यों खुश होते थे, इसका जो मेन कारण है आपको बताना है। देखिए यहाँ पर इसका उत्तर बहुत ही सिंपल है, क्या है कि तातुस लेखिका से प्यार करते थे। देखिए आपका भी जो जीएफ है या फिर जो भी बीएफ है, अगर आप लोग देखेंगे तो क्या हो जाएंगे, खुश हो जाएंगे कि चलो भाई हमें तो सब कुछ मिल गया। तो यहाँ पर वही बात है कि तातुस लेखिका से प्यार करते थे तथा उसकी हर संभव सहायता करते थे और बेबी को अपनी बेटी जैसा मानते थे, जिस कारण से तातुस लेखिका को देखकर प्रसन्न हो उठते थे। ये होगा इस प्रश्न का सिंपल सा और सटीक सा प्यारा सा उत्तर। नोट करते चलिए, जिस भी चीज़ का वीडियो चाहिए होगा आप लोग ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, उसी चीज़ के ऊपर मैं वर्क करूंगा और आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। देखिए अभी एक्चुअली मैं बाहर में हूँ, ठीक है, अभी मैं घर में भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए हमारे पास क्या है, पठित कविता में चंपा की किन विशेषताओं का चित्रण है। अभी जो मैंने आपको चंपा के बारे में बताया, तो चंपा का यहाँ पर कौन कौन सा विशेषता है, क्या क्या गुण है, जिसके बारे में मतलब चैप्टर में बताया गया है। तो इसका उत्तर में लिखा कि कवि ने चंपा की निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख किया है। एक एक करके आप लोग देखते चलिए, हर एक चीज़ आप लोगों को समझ में आएगा। तो देखिए पहला पॉइंट क्या है कि चंपा अनपढ़ है और इसी स्थिति में रहना चाहती है। जो चंपा थी वह अनपढ़ थी और वह अनपढ़ ही रहना चाहती है, जो कि यहाँ पर कविता में साफ साफ बताया गया है। अगला जो पॉइंट है, पॉइंट नंबर टू क्या है कि वह पढ़ी गई बातों को भली प्रकार समझ लेती है। मतलब जो भी मतलब पढ़ी गई जो भी बात है मतलब उनको समझ लेती थी, समझने में कोई दिक्कत नहीं था। पॉइंट नंबर थ्री क्या है कि चंपा अपनी बात घुमा फिरा कर नहीं कहती, स्पष्ट रूप में कहती है। जैसे बहुत सारा आदमी होता है, क्या होता है मतलब बात को घुमा फिरा कर कहेगा, लेकिन चंपा किसी भी बात को घुमा फिरा कर नहीं कहती थी, बल्कि एकदम स्पष्ट रूप से कहती थी, जो भी कहने का होता था वो कह देती थी। पॉइंट नंबर फोर क्या है कि वह अपने भविष्य को सुरक्षित कर लेना चाहती है। देखिए जो मतलब फ्यूचर है, फ्यूचर के बारे में वो मतलब बहुत ज़्यादा सोचती थी और वो अपने भविष्य को सुरक्षित कर लेना चाहती थी। क्वेश्चन यहाँ पर पॉइंट नंबर फिफ्थ क्या है कि वह कामकाजी है और चरवाहे का काम करती है। तो ये सब क्या हो जाएगा यहाँ पर चंपा का विशेषता होगा, जो कि पाठ में दिया गया है। हर एक चीज़ को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि भाषा में झारखंडीपन से क्या अभिप्राय है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि आदिवासियों की मातृभाषा संथाली है, वे दैनिक व्यवहार में जिस संथाली भाषा का प्रयोग करते हैं उसमें उनके राज्य झारखंड की पहचान झलकती है। देखिए बात बिल्कुल सही है, हमारा जो राज्य झारखंड है, पहला बात तो यहाँ पर बहुत ही जंगल झाड़ी है, जिसके कारण यहाँ पर हमारे राज्य का नाम, ये जो राज्य है इसका नाम झारखंड पड़ा। और देखिए हमारे झारखंड राज्य से यहाँ पर मैक्सिमम संथाली भाषा बोला जाता है, संथाली भाषा का पहचान ही झारखंड से है। अब बात यहाँ पर ये रहेगा कि देखिए अगर मतलब जो संथाली भाषा है, अगर संथाली भाषा को अगर हम लोग सही ढंग से नहीं बचाएंगे तो झारखंड का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पर इस चैप्टर में बताया गया है। देखिए क्या आगे कि उनकी भाषा से यह पता लग जाता है कि वे झारखंड राज्य के निवासी है। कवित्री भाषा के इसी स्थानीय स्वरूप की रक्षा करने को कहती है। मतलब बोला जा रहा है ये जो झारखंडीपन है, यानी ये जो झारखंड का ये जो भाषा है, चाहे मतलब यहाँ पर संथाली के बारे में बातचीत हो रही है या फिर झारखंड का कोई भी चीज़ हो, मतलब जो हमें झारखंड से रिलेट करता है, झारखंड के संस्कृति से, झारखंड के सभ्यता से रिलेट करता है, उसको हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, बचा के रखेंगे। तो ये हो गया भाषा में झारखंडीपन से जो अभिप्राय है, यहाँ पर भाषा के अकॉर्डिंग बोला गया है, तो भाषा में झारखंडीपन का जो अभिप्राय है यहाँ पर इस चीज़ को आप लोग लिख दीजिएगा, ये हो जाएगा इसका बिल्कुल प्यारा सा सुंदर सा उत्तर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं क्या है कि धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था। तो देखिए जो धनराम है वह मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था, यहाँ पर साफ साफ मैंने लिख दिया है। इसका जो उत्तर है क्या है कि धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी इसलिए नहीं समझता था क्योंकि वो जानता था कि मोहन एक बुद्धिमान लड़का है। मतलब धनराम को पता था कि मोहन जो है वो एक बहुत ही मतलब बुद्धिमान लड़का है। वो मास्टर जी के कहने पर ही उसको सजा देता था। धनराम मोहन के प्रति स्नेह और आदर का भाव रखता था, इसलिए धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझता था। इसी कारण से जो धनराम है वह मोहन को अपना प्रतिद्वंदी यानी कि अपना मतलब दुश्मन नहीं समझता था। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, जो कि हमारा आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, और इसी प्रकार से मैं आप लोगों को और चार पांच वीडियो दूंगा ताकि आप लोगों का तैयारी अच्छे तरीके से हो जाए। देखिए क्वेश्चन क्या है कि स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए किन कठिनाइयों का सामना करते हैं। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए सभी प्रकार की कठिनाइयों का सामना करते हैं। स्पीति में साल के आठ नौ महीने बर्फ रहती है तथा यह क्षेत्र क्या शेष संसार से कटा रहता है। कठिनता से तीन चार महीने बसंत ऋतु आती है, या ना हरियाली है ना पेड़ है। समझ सकते हैं कि यहाँ पर मैक्सिमम क्या बर्फबारी होती है, इनके बर्फ से पूरा पूरी ढका रहता है। आठ नौ महीने देखिए, आठ नौ महीना पूरा पूरे बर्फ से ढका रहता है। फिर लास्ट का तीन चार जो महीना है उसमें बसंत आता है। यहाँ पर ना अच्छे तरीके से हरियाली है ना पेड़ पौधा है, मतलब जीवन जीना ही बहुत ही दुश्वार यानी कि कठिन हो चुका है। तो ये रहेगा हमारा ये जो क्वेश्चन आठ है इसका सही उत्तर। और देखिए इसी प्रकार से मैं आप लोगों को दो तीन वीडियो दूंगा ताकि आप लोगों की तैयारी अच्छे तरीके से हो जाए। तो आप लोगों को जिस भी चीज़ का वीडियो चाहिए होगा आप लोग जरूर से जरूर बताएं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।